हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अभय शुक्ला और आप देख रहे हैं टेक तड़का। आज मेरे पास है Realme Buds Q two S, जो कि Realme की तरफ से एंट्री लेवल ऑफरिंग है और ये first time T W S buyers के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकती है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले नीचे दिख रहे सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए। Realme Buds Q two S एक ट्रांसपेरेंट डिज़ाइन के साथ आते हैं और देखने में काफ़ी यूनिक लगते हैं। चार्जिंग केस के लिए ट्रांसपेरेंट है और ये ड्यूरेबल भी लग रही है। ओवरऑल केस प्लास्टिक का है और इसमें मैट फिनिश दी गई है। केस में एक चार्जिंग लाइट इंडिकेटर और रियर साइड में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट भी दिया गया है। अब ये डिज़ाइन अच्छा तो दिखता है बट ट्रांसपेरेंट लिड होने की वजह से इसमें स्क्रैचेस ईजिली पड़ जाते हैं और अगर कहीं ये गलती से गिर जाएं तो लिड ईजिली टूट भी सकती है। अब ईयरबड्स की बात करते हैं। ईयरबड्स में इन ईयर फिट डिज़ाइन देखने को मिलता है जो कि मैट फिनिश के साथ आता है। फॉर the asking price इसकी क्वालिटी मुझे डिसेंट लगी और ईयरबड्स काफ़ी लाइट वेट भी हैं, तो लंबे यूसेज में मुझे किसी तरह का कोई इशू नहीं हुआ। कंफर्ट वाइज भी ये ईयरबड्स काफ़ी अच्छे हैं और कानों में बहुत अच्छी तरह फिट भी हो जाते हैं। मेरे रनिंग टेस्ट में भी ईयरबड्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है एंड ये लूज तक नहीं हुए। Apart from this earbuds are I P X four certified, तो स्वेटिंग को लेकर भी कोई इशू नहीं होगा। Realme Buds Q two S में टेन एम एम के ड्राइवर्स दिए गए हैं जो कि high end Realme Buds Air three में भी दिए गए थे। ईयरबड्स में low to mid range volume में बैलेंस साउंड आउटपुट सुनने को मिलता है। जैसे ही सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा वॉल्यूम इंक्रीज करते हैं तो वोकल्स थोड़े से श्रिल साउंड करते हैं, लेकिन ईयरबड्स में बेस कमाल का है और Realme Link app में जाकर आप इसे और भी इन्हेंस कर सकते हैं। ओवरऑल I would say इसमें डिसेंट साउंड आउटपुट मिल जाएगा और अगर आप बेस लवर हैं तो ये आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। ईयरबड्स में एक माइक्रोफोन के साथ ई एन सी यानी इन्वायरमेंटल नॉइज कैंसिलेशन दिया गया है। This is not A N C. इसमें ए आई की मदद से आसपास के साउंड को आइसोलेट किया जाता है, पर ये ए एन सी जितना इफेक्टिव नहीं होता है। मुझे इसकी साउंड क्वालिटी एवरेज ही लगी। साउंड आउटपुट काफ़ी सप्रेस लगता है एंड वॉल्यूम भी काफ़ी कम जाती है। अगर नॉइसी इन्वायरमेंट में इससे कॉल करेंगे तो बैकग्राउंड नॉइस बहुत ज़्यादा सुनाई देती है। Realme Buds Q two S में लेटेस्ट Bluetooth five point two का सपोर्ट दिया गया है। साथ ही इसमें क्विक कनेक्ट का फीचर भी मिलता है, जिससे ईयरबड्स के केस को खोलते ही ये इंस्टेंटली कनेक्ट हो जाते हैं। अगर Touch controls की बात करूं तो इसमें ईयरबड्स पर टैप करके आप प्ले, पॉज, नेक्स्ट और प्रीवियस सॉन्ग को एक्सेस कर सकते हैं। इसमें टच रिस्पॉन्सिवनेस भी मुझे मोस्टली एक्यूरेट ही लगी। ऐप से Touch controls को कस्टमाइज़ किया जा सकता है। इसके अलावा ऐप में डिफरेंट साउंड इफेक्ट्स को भी सेट कर सकते हैं। ईयरबड्स में अठासी मिली सेकेंड की लो लेटेंसी मिलती है। कैजुअल गेमिंग के लिए ये मुझे ठीक लगी, बट शूटिंग और बैटल रॉयल गेम्स के लिए मुझे ये इतना एक्यूरेट नहीं लगा।
Realme Buds Q two S में चार से पाँच घंटे का यूसेज ईजिली मिल जाता है और केस के साथ तेईस से चौबीस घंटे का यूसेज भी ईजिली मिल जाएगा। अगर इसके प्रीवियस वर्जन से इसे कंपेयर करें तो ये काफ़ी सिग्निफिकेंट अपग्रेड है। इस प्राइस सेगमेंट में ये ईयरबड्स बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप ऑफर कर रहे हैं। साथ ही इसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, जिससे ईयरबड्स को दस मिनट चार्ज करके तीन घंटे का प्लेबैक टाइम ले सकते हैं और ईयरबड्स को फुल चार्ज होने में लगभग चालीस मिनट का समय लगता है। Realme Buds Q two S दिखने में काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडी एंड यूनिक लगते हैं। इसमें साउंड परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल रही है, बट इसकी कॉल क्वालिटी को और बेटर किया जा सकता था। अगर आपका बजट दो हज़ार के आसपास है और आप एक डिसेंट साउंड क्वालिटी वाले ईयरबड्स ढूंढ रहे हैं जिसमें बैटरी लाइफ भी अच्छी हो, तो Realme Buds Q two S एक अच्छी चॉइस साबित हो सकते हैं।